हाय फ्रेंड, मेरा नाम आकाश है और आज के इस वीडियो में मेरे पास फ़ोन है जिसमें no sarvice की प्रॉब्लम है। तो स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से ट्रेस करते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ कि कैसे आप पता कर सकते हैं कि कौन से सेक्शन में जो है वो प्रॉब्लम है। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखना, तभी आप पूरी सारी चीज़ें समझ पाओगे। अगर आपके भी शॉप पे कोई फ़ोन आता है जिसमें no sarvice की प्रॉब्लम है तो कौन-कौन से स्टेप है जिसे आपको फॉलो करना है और रिपेयर करना है, ठीक है।
Audio Jungle.
वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस फ़ोन में क्या प्रॉब्लम है।
तो देखिए गाइज़, ये फ़ोन है जिसमें प्रॉब्लम है network की।
तो देखिए यहाँ पे एक पॉपअप आया है प्रोटेक्ट क्लीन इंटरनल।
तो यहाँ पे मैंने इसे लॉक खोल दिया और उसके बाद जो है अगर यहाँ पे कुछ एरर था, उसके बाद हम अगर बेस बैंड चेक करें इसका तो हम अबाउट सेक्शन में जाते हैं, वहाँ पे बेस बैंड चेक कर लेते हैं।
तो ये फ़ोन मतलब बंद था बहुत टाइम से, इसलिए ये एरर जो है वो शो हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो
और उसके बाद जो है आई एम ई आई नंबर, ये हमारा फर्स्ट स्टेप होना चाहिए।
देखते हैं कि network सर्च हो रहा है या नहीं। यहाँ पे हम बेस बैंड नंबर चेक कर लेंगे इस नंबर।
अगर कोई भी फ़ोन आपकी शॉप पे आता है तो सबसे पहले हमें जो चेक करना है वो यही चेक करना है कि उसका बेस बैंड नंबर है या नहीं है। उसके बाद जो है उसमें मतलब आई एम ई आई नंबर है या नहीं, ये दोनों भी इंफॉर्मेशन जो है वो होगी तो ही हम जो है सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम नहीं है, अदरवाइज़ सॉफ्टवेयर करके भी हमें चेक करना होता है, वो प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर से भी आता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम I M E I number check कर रहे हैं। सिक्योरिटी रीज़न की वजह से ब्लर किया है गाइस, क्योंकि I M E I number show off नहीं, इसीलिए ब्लर किया हुआ है। तो यहाँ पे अभी इसकी आई एम ई आई नंबर भी ओके है, बेस बैंड नंबर भी ओके है, फिर भी इसमें network की प्रॉब्लम आ रही है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें हार्डवेयर की प्रॉब्लम हो सकती है। अब हार्डवेयर की प्रॉब्लम कैसे हो सकती है, देखिए फ़ोन में बेस बैंड आईसी होता है एम टी के चिपसेट में, क्वालकॉम में WTR लगा होता है, क्वालकॉम में भी आपको WTR देखने को मिल जाएगा, अलग-अलग नंबर्स के होते हैं, ठीक है। तो फटाफट से इस फ़ोन को खोल लेते हैं। इसमें सिम कार्ड लगा हुआ था और उसके बाद जो है ना यहाँ पे network तब भी नहीं आया है। तो अब क्या करेंगे हम, स्टेप बाय स्टेप जो है ना ट्रेस करेंगे फॉल्ट को। तो अगर आप यहाँ तक वीडियो को देख लियो तो गाइज़ एंड तक देखना, क्योंकि अगर आप एंड तक देखोगे बिना कि स्किप किए हुए, या आप अगर आपको फास्ट फॉरवर्ड करना है तो आप टू एक्स की स्पीड लगा के देख लो, बट जो है ना पूरी वीडियो देखो तभी आपको कॉन्सेप्ट समझ में आएगा कि हमने इस फ़ोन को कैसे जो है वो रिपेयर किया है। WTR तक तो लोग डायरेक्ट चेंज कर देते हैं, लेकिन एक रीज़न होता है WTR चेंज करने का, या पावर आईसी से प्रॉब्लम है या नहीं, ये फाइंड आउट करने का। इसके ऊपर एक मैं सीरीज़ बनाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे फ़ोन मेरे पास आते रहते हैं जिसमें ये प्रॉब्लम्स आते रहती है। WTR पे या हमने network की प्रॉब्लम को सॉल्व बहुत सारा किया है। तो अब मैं आने वाले कल में जितनी भी प्रॉब्लम network से रिलेटेड सॉल्व करूँगा, आपको सारी वीडियो मेरे चैनल Akash Tech पे देखने को मिल जाएगी। गाइज़ अगर आप Telegram पे हमें फॉलो अप करना चाहते हो, हमारी यूनिटी के साथ या ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हो, तो डिस्क्रिप्शन में Telegram ग्रुप का लिंक है, आप एक बार वहाँ पे जाके हमें जो है वो ज्वाइन कर सकते हो। उसके अलावा भी जो है मैं वहाँ पे भी लगातार इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर करते रहता हूँ, तो उस बेस पे आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो ये वीडियो को आप यहाँ से फास्ट फॉरवर्ड कर लेते हैं और उसके बाद जो है ना फ़ोन को पूरा ओपन करते हैं। स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसीजर मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो बने रहो। देखो यहाँ पे अभी हम इस फ़ोन को खोलते हैं फटाफट से। यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड किया गया है वीडियो को। देखिए मैं एडिशनल वॉइस इसलिए डालता हूँ कि हर एंगल पे मैं आपको कुछ ना कुछ टिप दे सकूँ। मैं यहाँ पे म्यूज़िक भी ऐड कर सकता हूँ, बट म्यूज़िक इसलिए ऐड नहीं करता क्योंकि अगर कोई ट्रिक दिख गई, टिप्स दिख गई, तो मैं तुरंत उसको आपको बता सकूँ। इसीलिए जो है ना मैं अपनी वीडियोस में म्यूज़िक जो है वो ऐड नहीं करता। तो अब यहाँ पे इसका सेक्शन देखते हैं। देखिए पतरा लगा हुआ है, तो इस पतरे को हमें सबसे पहले जो है वो निकालना है। अब बहुत सारे लोगों को जो है ना पतरा निकालने का तरीका नहीं पता होता, वो फ़ोन को और ख़राब कर देते हैं रिपेयर करने की जगह पे। तो अब यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से किसी भी सील्ड को आप आसानी से ओपन कर सकते हो, क्योंकि लेटेस्ट में रियलमी हो, ओप्पो हो, वीवो हो, कोई भी फ़ोन हो, आपको इसी तरीके का जो है वो सील्ड देखने को मिल रहा है। तो लोग क्या करते हैं, तुरंत उठा देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है आपको। आपको देखना है कि बैक साइड में एमएमसी है या नहीं, सीपीयू है या नहीं। अगर है तो थोड़ा ये ट्रिक को अलग तरीके से यूज़ करना होता है, बट नहीं है, यहाँ पे सिम ट्रे है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो है ना सील्ड में जो है इस तरीके से गैप क्रिएट करेंगे, हल्की हिट मार के चारों पर पेस्ट लगा के। अब हम क्या करेंगे, जब गैप बन गया तो हम निकालेंगे ना तो ये आसानी से निकलेगा बिना कहीं प्रिंट डैमेज हुए। ये नीचे हुआ है बट ऐसे ऊपर आप देखिए नीचे हमने हिट नहीं किया था तो वहाँ पे नहीं, मतलब प्रिंट थोड़ी सी उखड़ गई। बट नॉर्मली अगर आप इस तरीके की प्रैक्टिस करो तो आप सेफ साइड हो, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ ट्रेसिंग। तो हमें क्या करना होता है, WTR पे पास सबसे पहले जो होता है वो 1.8 का वोल्टेज जो है वो चेक करना होता है। मैंने पहले ही वीडियो बनाई है WTR के ऊपर, पूरे कॉन्सेप्ट को समझाया है। तो 1.8 अगर सेमेटिक अवेलेबल है तो आप देख लो। अगर आप अपने एक्सपीरियंस से चेक करना चाहते हो, जैसे मैं यहाँ पे देखिए एक्सपीरियंस काम नहीं आता बट कंपोनेंट की अलग अलग डिज़ाइनिंग होती है, तो एक हिंट मिल जाता है कि यहाँ यहाँ पे आप चेक करो। तो वही मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे वो कैपेसिटर देख रहा हूँ जिस पे 1.8 मुझे मिल जाए, लेकिन मैंने अभी तक सेमेटिक जो है वो ओपन नहीं की। तो यहाँ पे 1.8 का फ्लैक्चुएशन देखने को मिल रहा है। अब एग्जैक्टली 1.8 ये है या नहीं हमें सेमेटिक में एक बार देख लेना है। बट अगर आपका एक्सपीरियंस है, जैसे अगर ये फ़ोन मैं बना रहा हूँ, अब यही फ़ोन ज़िंदगी में दोबारा बनाऊँगा तो मेरे दिमाग में थोड़ी बहुत बातें तो होंगी ही।
तो उसी बेस पे मैं रिपेयर कर सकता हूँ। तो वही चीज़ हो रही है, देखिए 1.8 जो है वो इससे फ्लैक्चुलेट हो रहा है। तो इससे फ्लैक्चुलेशन से समझ में आता है कि पावर आईसी से 1.8 जनरेट हो रहा है। अगर यहाँ पे कुछ भी नहीं आता तो हमारा केस जो बनता वो पावर से भी बन सकता था या WTR से भी बन सकता, बट फ्लैक्चुलेशन में मेरा एक्सपीरियंस है कि बनता है। ये 1.79 जो है वो एल पी एट मतलब एल, इसमें अलग अलग लाइन होती है पावर आईसी की, L four, L fifth, one point eight की अलग अलग लाइन होती है। तो वो एल सेवन का था और ये एल फोर है शायद, ठीक है। जब हमने सेमेटिक देखी तो हमें पता चला। तो अब हम क्या करेंगे, कुछ लोग क्या करेंगे वहाँ से जंपर मार देंगे, वन पॉइंट सेवन एट मिल रहा है वहाँ से जंपर मार, ऐसा नहीं है गाइज। पावर आईसी जो होती है वो एक ही तरीके का ना वोल्टेज 10 से 12 वोल्टेज 15 वोल्टेज जनरेट करती है, मतलब अलग-अलग कमांड होता है वोल्टेज के अंदर, फ्रिक्वेंसीज होती है। तो उस बेस पे जो है ना आपका वो 1.8 यहाँ पे नहीं काम करेगा। जब पावर आईसी वही 1.8 देगी जो WTR को ज़रूरी है, तब भी है लाइन अगर ब्रेक होगी तो वो सेमेटिक में आप देख सकते हो कि वो और कहाँ गई है और वहाँ से बैंड के पास जाती है अमूमन, तो बैंड के यहाँ से एक जंपर मार सकते हो। बट यहाँ पे देखिए 1.8 जो है अभी तक मिल नहीं रहा है, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, 1.8 नहीं मिल रहा है तो हम, लेकिन इसमें वोल्टेज मिल रहा है गाइस, तो ये क्लियर हो गया कि WTR का ही प्रॉब्लम हो सकता है। अगर कुछ भी नहीं मिलता या zero point zero one five nine eight ऐसे कुछ भी आता तो लेट उसमें कंडीशन में हमारा डाउट पीएम पे भी जाता है WTR, लेकिन उस टाइम पे भी हम WTR पहले चेंज करते हैं। ये मैंने ऑलरेडी वीडियो में पहले ही बना बता रखा है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। अभी इसी बेस पे जो है ना हमें क्या करना है, इस फ़ोन का WTR चेंज करके देखना है, क्योंकि ये टिप्स हो गई आपके लिए कि अगर आपको भी ऐसा लगे कि इतने इतने बोल रहे हैं, इतने वोल्टेज फ्लैक्चुलेट हो रहे हैं, तो आपको भी सिंपली WTR चेंज करके देखना है। ये टिप्स हो गई, ये यहाँ तक की वीडियो का कॉन्सेप्ट, मतलब यही टिप्स को आपको जो है फॉलो अप करना है अपनी लाइफ में, तो ही आप ये कॉन्सेप्ट समझ पाओगे कि WTR का प्रॉब्लम है या पावर का प्रॉब्लम। अब इन फ्यूचर मैं आपको और भी वीडियोस बनाऊंगा WTR के, जिसमें आपको समझाऊंगा कि देखिए इस तरीके से आपको जो है वो काम करना होता है, इस तरीके से आपको फॉल्ट को जो है वो पकड़ना होता है। तो यहाँ पे 1.8 जो है ना मैंने मतलब पूरी लाइन को ट्रेस कर लिया, अभी मेरे सामने सेमेटिक खुली हुई है, तो उस बेस पे लाइन ओके है सारी जगहों पे, बट ये जो है 1.79 जो बनना चाहिए 1.8 वो नहीं बन रहा है। तो अब हमें क्या करना है, इस फ़ोन का जो है ना वो WTR चेंज करना है। WTR चेंज करने का प्रोसीजर वही है जो मैंने आपको आईसीज रिपेयरिंग में बताया है कि आईसीज पे किस तरीके से निकालना होता है। अब देखिए ये जो आईसी है इसमें जो पीपीडी यूज़ की जाती है ये काफ़ी हाई टेम्परेचर पे मेल्ट होती है, तो आपको अपने ब्लोअर का टेम्परेचर और ये देख के रखना है कि बैक साइड में एमएमसी सीपीयू ना हो, और अगर पेस्टेड है तब तो आपको और भी हीट को ऑब्जॉर्ब करना है, मतलब कम करके यूज़ करना है, मैक्सिमम कम ही हो, क्योंकि अगर आप ज़्यादा मार दोगे तो बैक साइड में बॉल जो है वो फूक जाएगी, फ़ोन डेड हो जाएगा, तो आप प्रॉब्लम में फंस जाओगे, ठीक है। ये सारी टिप्स है गाइस जो मैं आपको दे रहा हूँ, ये सारी टिप्स आपको जो है ना इंस्टीट्यूट में सिखाई जाती है। तो ये सब टिप्स को आपको अपनी लाइफ में फॉलो अप करना है, जिसके बेस पे आप फ़ोन को डेड करने से बच जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे पेस्ट हमने लगाया। अब हम क्या करेंगे, इसे WTR को जो है वो हीट देंगे। अभी जो मेरी हीट है वो 360 पे है, 360 डिग्री पे, तो वो मेरे ब्लोअर की है, मेरे एटमॉस्फेयर की है। बाकी आप अपने एटमॉस्फेयर के हिसाब से, क्योंकि कहीं पे बारिश हो रही होगी, कहीं पे ठंडी हो रही होगी, तो उस हिसाब से आपको अपना टेम्परेचर खुद मेंटेन करना है। ऑलरेडी ये सब चीज़ें मैंने वीडियोस में बनाई है, अगर आप मेरी वीडियोस को पूरा देखोगे तभी आप कॉन्सेप्ट को समझ पाओगे। देखो, एक नॉलेजफुल बंदे के लिए इस वीडियो में कुछ, लेकिन अगर आप फ्रेशर हो तो आपके लिए बहुत कुछ है, क्योंकि ये टिप्स एंड ट्रिक्स जो है ना आपको सिखाई जाती है इंस्टीट्यूट में, और इसी चीज़ों के आपसे जो है वो पैसे लिए जाते हैं। मैं आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट दिखा रहा हूँ, बस आपको वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने कर दी। अब इसमें WTR प्लेस करेंगे और उसके बाद जो है ना पेस्ट करने के बाद आप देखिए कि इसकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होती है या नहीं। यहाँ पे जो है ना ये आईसी को भी रिबॉल करके मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको आईसी रिबॉल करनी होती है। देखिए यहाँ पे इस तरीके से, वैसे ऑलरेडी सेपरेट वीडियो है, बट आप देखिए ये आसान नहीं होते गाइस। वीडियो में आपको चीज़ें फास्ट फॉरवर्ड भी करके दिखाई जाती है, स्लो भी करके दिखाई जाती है, एंगल बिठा के दिखाया जाता है, तो देखने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है ना कि जब आप करोगे तो हैंड स्किल आपको बनानी पड़ती है, आपको जैसे अपने आप को तराशना पड़ता है कि हाँ मैं इस तरीके से करूँ, इस तरीके अपनी गलतियों से सीखना पड़ता है। अगर आप अपनी गलतियों से सीखोगे तभी आप अपने बेहतर कारीगर जो है वो बन पाओगे। तो इस तरीके से हमने रिबॉल कर लिया यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसे सेम आपको बहुत सारे लोग को रिबॉलिंग जो मतलब इंस्टीट्यूट में पचास पचास हज़ार रुपये भी दे देते हैं और उसके बाद भी रिबॉलिंग तक नहीं आती, तो वो आपको कोई टॉनिक से नहीं आएगी, आपको खुद से स्किल डेवलप करनी पड़ती है अपने अंदर, तभी आती है, ठीक है। जादू नहीं है कि कोई आपको सिखा देगा और आप कर लोगे, जादू बिल्कुल नहीं है। आपको अपनी मेहनत से, अपनी लगन से, जैसे एग्ज़ाम आपको खुद देना पड़ता है, वैसे ज़िंदगी में काम भी आपको खुद करना पड़ता है। खाली एक थ्रिलर या टीवी देखने से ज़िंदगी बदल नहीं जाती, ठीक है। जैसे हम थिएटर में अगर दस तीन घंटे की मूवी देखें तो कुछ लोग फील करते हैं कि वो कैरेक्टर मैं ही हूँ, लेकिन जब इसी थिएटर से बाहर आते हैं ना तो उन्हें पता चलता है कि मैं तो रियल लाइफ में हूँ। तो वही चीज़ें जो है आपको एज ए इंस्टीट्यूट्स में भी होता है कि जब आप जाते हो तो आपको बहुत अच्छा लगता है, आपको लगता है कि आप उस मूवी की लाइफ में हो, लेकिन जैसे ही आप अपनी जगह पे वापस आते हो ना तो आपको लगता है कि यार मैं तो वहीं आ गया जहाँ पे था। तो ये चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे हमने इसकी WTR को प्लेस कर दिया है।
देखो इस तरीके से आपको पोजीशन लेनी है, डॉट्स को देखना है, या फिर इंटरनल आईसी के लेआउट के हिसाब से जो है ना, जो डिज़ाइनिंग है बोर्ड पे उस हिसाब से आपको सेटअप करना है। फिर हिट मारनी है, हिट मारने के बाद जो है ये पेस्ट हो जाएगी। आप बने रहो वीडियो में, क्योंकि अगर यहाँ तक देख लियो, मेरी हर एक बात पे एक वज़न होता है। अगर आप उन वज़न को फील कर पाए कि हाँ आकाश जो बोल रहा है उसमें दम है, तो आपको मेरे वीडियो और मेरे कॉन्सेप्ट या मेरी नॉलेज बहुत अच्छी लग सकती है। अदरवाइज़ कुछ मज़ा नहीं है मेरी वीडियो में भी, मैं भी वही दे रहा हूँ जो दुनिया आपको दिखा रही है, लेकिन मैं वहाँ पे एक टिप्स एंड ट्रिक्स और एंगल शेयर करता हूँ जिसके बेस पे आपको जो है मज़ा आए, आपको सीखने में समझने में आसानी हो, ठीक है। टेस्ट कर दिया, देखिए हमने आईसी को बहुत माइनस टाइम में ही जो है वो सेट कर दिया। ऐसा आपको भी करना है। और यहाँ पे ये थिनर जो मैंने मारा है ना, ये थोड़ा देर वीडियो को पॉज करने के बाद मारा है, तुरंत नहीं मारना है। तुरंत देखो, तुरंत मारने से क्या होता है कि आईसी का टेम्परेचर सडनली डाउन हो जाता है। अब सडनली डाउन होगा तो उसमें ख़राब होने का रिस्क जो है वो बन जाता है, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। अब देखिए इसमें network जो है वो आ चुका है, उसकी जो प्रॉब्लम है वो पूरी सॉल्व हो चुकी है। तो यहाँ पे मैंने आपको सारी चीज़ें बताई, कॉन्सेप्ट समझाया, किस तरीके से काम करना है, माइंडसेट बताया, एंगल बताई, टिप्स दिया। इस वीडियो को अगर यहाँ तक देखेगा इस तो आप सोचिए कि आपने 10-12 मिनट में जो 15 मिनट की वीडियो देखी, इसमें आपका कितना बेनिफिट हुआ। यही सब चीज़ों के लिए आप पैसे देते हो, लेकिन हम क्या बोलते हैं कि आप पूरी वीडियो देखो, ठीक है। तो ये नॉलेज आपको अपनी लाइफ में काम आएगा। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। Thank you.